प्राणवाट डाइडम आपका स्वागत है दैश्री रमाक्रिष्ण आज आपको बता रहा हूंगे खुन साफ के लिए खुन कैसे साफ करें काफी लोग विचार करते होंगे कि खुन तो अंदर इस शरीर में इसको साफ कैसे किया जाए आप शरीर में अंजन और मंजन भी करते हैं आखों में अंजन और दातों का मंजन यह सफाई हैं एक परकार से बूटों पर पालिश करते हैं यह भी सफाई है और आप अपनी गाड़ी मोटसाइकल उनको भी सर्विस के लिए लेके जाते हैं और ऐसे ही आप अपके बूट है कपड़े सबका आप सोधन करते हैं आप उसमें बड़े शौक से चमक लाते हैं मेलापन दूर करते हैं पर आपके रख्त के अंदर जो मेलापन है जो अशुद्या है उसको कैसे सुद्ध करें यह सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें अधिक शेयर करें मैं डॉक्टर नाश्राणाव साइकोलोजिस्ट डाइटीशन आज आपको बता रहा हूं हमारे तन के अंदर जो रक्त वानिया है उस रक्त उसमें रक्त बैता है उसको सुद्ध कैसे करें तो उस अ्युषदिस्ट करbert प्रावधम अलोपेतिक नबयान नहीं आती है पर अरुवविधिक में इसके सारे प्रावधमें वह द्रॉल्बहर होती है अती है जिस से व्यक्ति मैं कर्ता मैं कर्स u करेंगे तो बात गलत पता रहे हैं इसको कोई बार निकाल के थोड़ी सब किया जाएगा यह साइकोलोजिस्ट ही जान सकता है बाकी के बसका काम नहीं है तो आपके मंद में अगर इस परकार की कोई संदे हैं तो आपके निकट वैदराजिस से मिलिए उन्हें पूछिए वह आपको जुरूर बताएंगे यह बात उन लोगों के लिए जो शंका करते हैं पर जो शंका नहीं रखते हैं कि खुनसाप के लिए भी ओश्रती आती है अरवेदिक में तो इसका नाम है उस्वा अर्क आता है आपको उस्वा अर्क किसी अरवेदिक जो medical store होते हैं जो अर्वेदिक दवायों की दुकान होती है वहां आपको आसानी से मिल जाएगा और इसका सेवन आप करेंगे तो निश्रित है कि आपके रक्त के विकार हैं वो दूर हो जाएंगे रक्त शुद्ध होंगे तो उस्वा अर्ख आप अपनी निकट अर्वेदिक करेंगे और आपका मन संतोष्ट हो जाएगा अगर आपको शार्थक टिपनी करेंगे तो शार्थक टिपनी का दबाब दूंगा मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद स्वस्तर है मस्तर है